आपयास काट कर अख कैसे हो गई कितना जलन होती आखो में आखो ना घ्सकाटने से और तनहीं की कोई होती है है नमा किसम चलेट उलीगागर क॰ कर आपक होसा स्लें तो मसका लगा जा रहा है। है ना। मसका लगा जा रहा है। तो च्रेंज प्याज इस तरह लाल कर लेना है हमें। मैं बना रही हूं मतन लीवर। इसमें नहीं बताया तो अपने हिसाब से पनाा लेते हैं जिसको जैसा खाना होता है मैंने थोड़ा सा प्यास थोड़ा सा टामाटर एट किया है इसमें और अद्रग लशन नमक मर्ची यह जाएगा इसमें बस तो देखिए फिर देखी मैंने इसमें healthy and matchy add कर दिया है अपने तेज के हिसापते जितना हम तीखा खाते हैं इसके according ही आप डालिए आपकी घर में कितना तेज खाते हैं वो हिसाप से हमारे तो medium ही होता है ज्यादा तेज नहीं ज्यादा फीका नहीं तो medium ही खाते हैं हमारे पास देखिए friends मैंने mutton liver को इसमें add कर लिया है आप देख सकते कि यह अपना color change कर रहा है जैसे कि जैसे ही oil में जाते हैं वैसी white white वो change हो जाता है color mutton liver का तो यह बहुत ही लजीज बनता है बहुत ही tasty लगता है खाने में आप इसे रोटी से खा सकते हैं राइस से खा सकते हैं तो यह बहुत ही अच्छा लगता है तो इसलिए मैं आपको बता रही हूं कि आप कड़ाई में भी आराम से बना सकते हैं आप इसमें थोड़ा सा पानी एक करके उसको ढगकर 20 मिनस के लिए छोड़ दें जब पानी सूख जाएगा तो अपने आप यह सब soft हो जाएगा और यह fry भी बहुत अच्छे से हो जाएगा तो भून लें इसको पानी सुखने के बाद आप इस तरीके से ऐसे से करके अपनी चमच की मदद से चलाते रहिए तो वो छिपकेगा नहीं और वो fry हो जाएगा तो यह बहुत जल्दी बनने वाली चीज़े हैं ऐसे कोई बात नहीं कि आपको कुकर की ही ज़रुरत हो मैं इसमें पानी एड़ कर रही हूँ एक गलास मतलब ज्यादा बड़ा गलास नहीं है तो इसमें मैं पानी एड़ कर रही हूँ कर लिया है अब इसे हम ढख देंगे और फिर 20 मिनट बाद इसे हम ओपन करेंगे तो मैंने ढख लिया है अपने कड़ाई को मैं आपको दिखाती हूँ यह देखिए इस तरीके से मैंने इसे क्लोस कर लिया है एक प्लेट की मदद से तो फ्रेंज यह देखिए टाइम अब 9.25 हो रहा है तो हम उसे कड़ाई को ओपन करेंगे तीखे हम कड़ाई को ओपन करेंगे 20 मिनट्स में मतलब 9.25 ना तो हम ओपन करेंगे 9.55 राइट हाँ 9.50 ऐसा ही एफ्रेंज मोहमद अली अपनी पड़ाई में बहुत बिजी है कल उसका एवी एस है साइन्स तो अभी इतना लिख चुका है वो अभी उसको और बहुत लिखना है तो वो अभी प्रैक्टिस कर रहा है मिनिंग रिविजिन कर रहा है रिवाइस कर रहा है तो कल वो फिर रेडी होगा ना अच्छे माक्स के लिए राइट हाँ यहाँ देखो राइट ना कल कैसे करोगे अच्छा करूंगा माश्याला अच्छा करूंगा अच्छे रिपोट आएगा इस बार हाँ अच्छा रिपोट आएगा इंशाला पका पका ओके कल एक भी कोईशन आंसर नहीं छुटेगा ना नहीं छुटेगा इंशाला इसने मुझसे प्रॉमिस किया है कि एक भी कोईशन आंसर नहीं छोड़ेगा और इस बार बहुत अच्छे मांक से पास होकर दिखाएगा मेनिंग अच्छी रिपोट आएगी है ना हाँ हां तो यह है मेरे शाम का रूटीन खाना बनाना घर का कुछ काम हो जाता है फिर फिर यह सब खाना खाना फिर ऐसी 1130 हो जाएंगे फिर 1130 को हम सो जाएंगे तो मौमद अली का अभी तक पढ़ाई चल रही है मैंने अपने बरतन धो लिये हैं सुबा से बरतन नहीं धोई थी कपड़े बहुत हो गये थे कपड़े पूरे धोई तो अब मेरे बरतन हुए है बाश करने के तो अब देखो मौमद अली अब तक थोड़ी देर थोड़ी देर तो फ्रेंज देखिए मैं आपको जब टाइम दिखा कर गई थी ना दिख रहा है आप देख सकते हैं मैं सामने से बताती हूँ यह देखिए मैंने बोला था ना 925 को कि मैं 10 955 तक मैं दिखाऊंगी तो चलो देखते हैं फिर तो चलिए देखते हैं इसको खोल कर इसका क्या हुआ है प्लीज इग्नॉर माइक गंदा चूला कि अभी मेरा काम चल रहा है वो मदली हस रहा है वाँ माशाला माशाला यह है हमारी अल्ला की शान जो के इतने कलर अल्ला ताला ने भेजे दुनिया में हम गुनेगार बंदों के लिए हर चीज खाने के लिए दिया है हमें तो अब फ्रेंट आप देख सकते हैं कि 20 मिनिट्स में कितना ही लज्जीज और बहुत ही टेस्टी बनके रेडी हो गया है आप नहीं मैंने आपको लाइफ डेमो दिखा रहा है डेमो ऐसे कुछ है तो घर में सारे कपड़े कपड़े है क्योंकि आज ही कपड़े दोई हूं तो यह हो चुका है 9 55 आप मैंने ठीक बोला है तो 9 55 हुआ है देखिए अगर मैं इस तरफ रहूं तो उजाला अससे थोड़ा सब कुछ ब्राइटनेस के मितलब घर में उजाला कौन से साइड आता है उसके ओपर डिपेंड करता है अगर आप वीडियो बना रहे तो आप ऐसे ना बनाए या ऐसे ना बनाए क्योंकि लाइट यहां पर है तो आप इस तरह ना खड़े होए ना इस तरह तो जहां पर ला जल्दी कर अभी खाना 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 भी खाना है तो फ्रेंस अभी मुझे और भी बहुत से काम है जसे की कपड़े है यह सुखाने बाकी है यह कपड़े है जो यह मुझे उठाने बाकी है बहुत से काम है मैं तो थक गई चलो जल्दी करो जल्दी खाना अभी मुझे भी भूख लग रही है यमी यमी सा बना है आज टेस्टी लग रहे हैं अमी आप क्या हाथ का हाना तो एक दाना भी ने छोड़ेगा हाथ मेरे हाथ भी खाले हाथ चबा जाएंगे आप बना है तो यह सब थांक्यू इतनी तारीफ करने के लिए मेरी मुहमद अली को बस ऐसी पसंद है राइस एंड मटन लिवर उपर से तो उसने दाल वगेरा कुछ नी लिया यह लब्स लाइक देस अनली